हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एटीएम कार्ड यानी कि डेबिट कार्ड जो है घर बैठे ही कैसे आप मंगा सकते हैं। दोस्तों इस प्रोसेस में आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए आपको घर से ही अपने लैपटॉप या अपने मोबाइल से आवेदन कर देना है और आपके घर के एड्रेस पे जो है वो आपका डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड आ जाएगा। दोस्तों इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए आपके पास इंटरनेट बैंकिंग होना ज़रूरी है। दोस्तों इंटरनेट बैंकिंग कैसे क्रिएट करना है उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। स्टेट बैंक में अकाउंट कैसे ओपन करना है उस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप चाहें तो वहां से उस वीडियो को देख के और अपना खाता खोल सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग जो है आप बना सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना है। इसमें मैंने पूरा फुल प्रोसेस बताया है कि आपको कैसे अपना स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड घर बैठे मंगाना है। दोस्तों सबसे पहले आपको स्टेट बैंक का आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट है online S B I dot S B I, आपको इसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक आपको पर्सनल बैंकिंग का मिलता है और आपको एक कॉर्पोरेट बैंकिंग का मिलता है। तो दोस्तों हम ये जो प्रोसेस बता रहे हैं ये पर्सनल बैंकिंग मतलब आप अगर खुद का आपका खाता है तो आपको पर्सनल बैंकिंग में ओपन करना है। अगर जो लोग बिजनेस वाले खाते चलाते हैं वो लोग इसमें कॉर्पोरेट बैंकिंग में यूज़ करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम पर्सनल बैंकिंग के बारे में ही बता रहे हैं, तो यहाँ पे हम पर्सनल बैंकिंग को लॉगिन करते हैं। दोस्तों यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करने के बाद से कंटिन्यू लॉगिन पे क्लिक करेंगे और जैसा कि अगर आपके पास आईडी पासवर्ड आपका है तो उस आईडी पासवर्ड को यहाँ पे फिलअप करके कैप्चा कोड भर के और आपको लॉगिन कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग से लॉगिन हो जाने के बाद से आपको यहाँ पे ई सर्विसेज में आना है। ई सर्विसेज में दोस्तों यहाँ पे आपको एक एटीएम कार्ड की सर्विस मिलेगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट ट्रैक डेबिट कार्ड का एक आपको ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे एक बार आपको अपना अकाउंट जो है वो सेलेक्ट कर देना है। अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड और माई कार्ड दो ऑप्शन दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड पे क्लिक कर देना है और दोस्तों यहाँ पे आपको नाम टाइप कर देना है कि आप जो कार्ड पे प्रिंट चाहते हैं कौन सा नाम, वो आपको नाम टाइप कर देना है। जैसे कि दोस्तों मेरा नाम Rajeev Gupta है तो मैं यहाँ पे सिर्फ आर गुप्ता भी लिख सकता हूँ या सिर्फ मैं राजीव भी लिख सकता हूँ। जो भी यहाँ पे मैं लिख दूंगा वो हमारे कार्ड पे प्रिंट होके आ जाएगा। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे कार्ड टाइप में आपको कार्ड टाइप दिया हुआ है S B I pay pass international debit card, master card, ये एक मास्टर कार्ड है। फिर यहाँ पे S B I pay web international debit card, Visa card है ये, यहाँ पे रुपे कार्ड है, मास्टर कार्ड है, वीजा कार्ड है, रुपे कार्ड है। तो दोस्तों यहाँ पे जितने भी प्रकार के कार्ड हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अभी दोस्तों यहाँ पे हम मंगाने वाले हैं S B I pay pass international debit card master card. तो दोस्तों हम इस पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद से दोस्तों इस पे आपको इस बॉक्स में चेक कर देना है और चेक करने के बाद से दोस्तों आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे एक बार आपका परमानेंट एड्रेस जिस पे वो डिलीवर होगा यहाँ पे ऑटोमेटिक वो आ जाएगा। आने के बाद से दोस्तों यहाँ पे एक बार आप इसे कंफर्म कर लेंगे। कंफर्म करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आप यूजिंग वन टाइम पासवर्ड के थ्रू इसे करना चाहते हैं या तो आप प्रोफाइल पासवर्ड के थ्रू करना चाहते हैं। तो दोस्तों अभी हम करने वाले हैं वन टाइम पासवर्ड के थ्रू, तो यहाँ पे वन टाइम पासवर्ड पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही दोस्तों आपके रजिस्टर्ड नंबर पे एक ओटीपी चला जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे भर देंगे। भरने के बाद से आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अगर दोस्तों आपके मोबाइल पे ओटीपी नहीं गया है तो आप यहाँ पे click here to resend the OTP पे आप क्लिक करके दोबारा से ओटीपी को भेज सकते हैं। सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वेस्ट एटीएम कार्ड स्टेटस यहाँ पे आ गया है। दोस्तों यहाँ पे बता रहा है congratulation, your request has been recorded, you will receive your debit card within seven to eight working days at your registered address. दोस्तों यहाँ पे जो एड्रेस अभी शो किया था उसी एड्रेस पे जो है वो हमारा एटीएम कार्ड सात से आठ दिन के अंदर डिलीवर हो जाएगा। दोस्तों अगर उसका स्टेटस ट्रैक करना है तो यहाँ पे ट्रैक डेबिट कार्ड का स्टेटस के लिए भी दिया हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और दोस्तों इस वाले आपको अकाउंट को अपने सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद से यहाँ पे मंथ दिया हुआ है तो आपने किस मंथ में इसे अप्लाई किया है, तो यहाँ पे मैंने जनवरी में किया है तो मैं जनवरी क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद से यहाँ पे मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक करते ही अभी यहाँ पे नो डाटा फाउंड बता रहा है, क्योंकि दोस्तों अभी मैंने रिसेंटली अभी का अभी किया है तो ये जो स्टेटस है ये दो से तीन दिन बाद चेक करना है, तो यहाँ पे स्टेटस जो है वो आपका बताने रहेगा। अगर एक बार मैं आपको शुरू से प्रोसेस बता दूं तो ई सर्विसेज में आना है, एटीएम कार्ड पे जाना है और यहाँ पे रिक्वेस्ट ट्रैक में आपको जाना है और दोस्तों यहाँ पे आपको ट्रैक डेबिट कार्ड पे क्लिक करके अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे किस मंथ में आपने जो है वो अप्लाई किया है वो आपको मंथ सेलेक्ट करके और सबमिट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपका जो स्टेटस यहाँ पे ऑनलाइन बता देगा। तो दोस्तों I hope आपको ये हमारी जानकारी काफी पसंद आएगी। अगर जानकारी हमारी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि आने वाले हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ।